एक प्यार कब बेवफाई में बदल जाए ये ख्याना बेहत मुश्किल है और ऐसी एक अजीवों गरीब घटना पुलिस ओफिस से सामने आई है जहां एक लड़की से प्यार करता था सिपाही लड़का कब ये प्यार बेवफाई में बदल गया ये लड़की को भी पता नहीं चला जिन्देगी भर साथ रहने का भरोसा दिया और शादे के बात कहकर जिस्मानी नजदी क्या भी बढ़ाई लेकिन पुलिस में नौकरी लगने के बाद ही वो लड़की से दूर जाने लगा फिर कि क्या है ये पूरा मामला आपको बता दे कि बुलन शेहर के सियाना की रहने वाली काजल अपने सिपाही प्रेमी गौरफ की वेवफाई के शिकायद लेकर SSP बुलन शेहर संतोस कुमार सेंग के पास पहुची तो बता दे कि SSP ने प्रेमी का कि शिकायद सुनकर प्रेमी को बचने के लिए शादी के लिए रजाबंध हो गया फिर क्या था एससपी दफ्तर में एससपी ने जैमाला मंगाई और इतना ही नहीं शादे की खुश्यां बाटने के लिए मिठाए भी मंगवा डाली बकाइदा पुलिस फर्यादी और पत्रकारों की मौझूदगी में जैमा दुलन को पुलिस ऑफिस से आशिवा दे कर बिदा किया बता दे कि काजल का करीब तीन साल से गौरफ के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा था प्रेमी काजल का ये आरोप है कि गौरफ शादी का जहासा दे कर उसके साथ शारिक संबन बनाता रहा और इसी बीच गौरफ की नौ दोनों को महिला से भेज दिया जहां दोनों की शादी कराई गई चलिए सुनाते हैं क्या कहना है दुलन काजल का क्या मामला हुए आप एस एस पी ओपिस आई है तो उन्होंनों क्या शादी कर रहे हैं क्या शादी के तयारी चल रहे हैं क्या घटना हुई है बदादे कि पुलिस की मताविं जैमाला की रासम को पुछणाया गया शादी को कानूरी रूप देने के लिए कोट Украї प्रक्रिया शुरू कर दिगई來到 शादी करवाके जैमाला ये रसम के बाद दोनों पती पत्नी को विदा कर दिया गया ना भूले नीचे दिये बेल आइकन को ज़रूर प्राइब कर दोनों